जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, बसंत पंचमी का दिन बहुत ही बड़ा दिन माना जाता है और इस दिन बहुत ही दुर्लभ योग भी बनने जा रहा है। कई वर्षों के बाद इस बार बसंत पंचमी पर ऐसा योग देखने को मिल रहा है। गुरुवार का दिन होना बहुत ही शुभ और श्रेष्ठ माना जाता है। गुरुवार का दिन श्री हरि विष्णु का माना जाता है और बसंत पंचमी का दिन माँ सरस्वती का माना जाता है। और बसंत पंचमी के दिन ही देखिए श्री कृष्ण भगवान का रुक्मणी जी के साथ विवाह हुआ था, तो लक्ष्मी नारायण का दिन माना जाता है। इस दिन बहुत ही दुर्लभ योग बनने जा रहा है। इस योग में अगर आप एक पीला धागा अपनी मनोकामना बोलकर इस जगह बांध देते हैं तो यकीन मानिए आपकी जो भी मनोकामना है, पुत्र संतान की, धन की, विद्या की, वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, उस उपाय को जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, बसंत पंचमी पर ऐसा दुर्लभ योग बनने जा रहा है। इस दिन आप अपनी किसी भी मनोकामना के लिए इस उपाय को अवश्य करें। सुबह स्नान करके स्वच्छ होकर पीले वस्त्र अवश्य धारण करें। बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती का पूजन आपको अवश्य करना है। माता सरस्वती को पीले फूल, पीले फल अवश्य ही चढ़ाएं। साथ ही आपको इस दिन एक पीला धागा लेना है और एक आपको शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करना है। उसमें भी आपको चुटकी भर हल्दी अवश्य डालनी है। दोस्तों, आपको पीला धागा लेना है, आप कलावा भी ले सकते हैं, उसको हल्दी से आप पीला कर सकते हैं और उस पर आपको पांच गांठ लगानी है। अपनी जो भी मनोकामना है, चाहे आपकी संतान की है, पुत्र की है या फिर विद्या की है, आपको जो भी आपकी मनोकामना है आपको पांच गांठ लगानी है और माँ सरस्वती का पूजन करके उस गा उस धागे को आपको माँ सरस्वती के हाथ पर बांध देना है। इस उपाय को आप अपने घर में भी कर सकते हैं, किसी भी मंदिर में जाकर जहां पर माँ सरस्वती की मूर्ति हो वहां पर भी कर सकते हैं। अगर आप हाथ में नहीं बांध सकते तो माँ सरस्वती को उस धागे को अवश्य ही चढ़ा दें। माँ सरस्वती के आगे उस दीपक को प्रज्वलित करें और ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करें। ओम एम ह्रीं क्लीं महासरस्वते नमः। ओम एम ह्रीं क्लीं महासरस्वते नमः। माँ सरस्वती के किसी भी मंत्र का आपको ग्यारह बार जाप करना है और अपनी प्रार्थना माँ सरस्वती के आगे अवश्य बोलनी है। साथ ही दोस्तों, इस दिन देखिए श्री हरि विष्णु का दिन माना जाता है, तो इस दिन आपको केले का पूजन अवश्य करना है। केले पर भी आपको एक लोटा जल, उसमें हल्दी, थोड़े से चने की दाल और गुड़ डालकर आपको केले पर जल अवश्य चढ़ाना है। वहां पर भी आपको एक शुद्ध घी का दीपक जलाना है और आपको वहां पर भी एक पीला धागा अपनी मनोकामना बोलकर अवश्य ही केले पर लपेट देना है।
दोस्तों, आपको कलावा लेना है या फिर कोई भी पीला धागा ले लें, उस पर अपनी मनोकामना बोलकर पांच गांठ लगाकर आपको केले पर उस धागे को लपेट देना है। दोस्तों, ये है तो छोटा सा उपाय, लेकिन बहुत ही अद्भुत उपाय है। बसंत पंचमी के दिन ऐसा दुर्लभ योग बहुत कम देखने को मिलता है। तो इस दिन आप श्री हरि विष्णु का पूजन अवश्य करें, माँ सरस्वती का पूजन अवश्य करें और उनको भोग भी अवश्य लगाएं। दोस्तों, इस दिन पीली मिठाई का, पीली वस्तु का या पीले चावल बनाकर माँ सरस्वती को और श्री हरि विष्णु को भोग अवश्य लगाएं और उनसे सच्चे मन से अपनी जो भी प्रार्थना है, यानी जो भी आपकी इच्छा है, चाहे वो संतान की है, पुत्र की है, उसको अवश्य बोलें। और वहीं पर बैठकर आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का एक माला का जाप अवश्य करना है। दोस्तों, ऐसा दुर्लभ योग देखिए कई वर्षों में देखने को मिलता है। बसंत पंचमी का दिन बहुत ही बड़ा दिन माना जाता है। इस दिन भगवान कृष्ण का माता रुक्मणी के साथ विवाह हुआ था, तो इस दिन आप सच्चे मन से उनसे प्रार्थना अवश्य करें। माता सरस्वती विद्या की देवी हैं, पुत्र धन विद्या को देने वाली हैं और सच्चे मन से इस दिन अगर माँ सरस्वती का पूजन किया जाए तो निश्चित ही उसकी मनोकामना पूरी होती है। तो दोस्तों, इस दिन ये इस उपाय को जरूर करें, आपकी इच्छा अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय माँ सरस्वती अवश्य लिखें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।